हेलो एवरीवन, आज हम लोग Class-3 का साइंस पढ़ेंगे जो D.A.V School में चलती है। वो Class-3 का science lesson number 6, feeding habits of animals. Lesson number 5 तक मैं पढ़ा चुकी हूँ, आप लोग जा कर के इसे मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इसको, फीडिंग हैबिट्स ऑफ एनिमल्स। और जो एक बार एक बात और मैं आपसे कहना चाहूँगी कि जो भी स्टूडेंट्स में न्यू हैं, जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसमें वीडियो के नीचे जब आप ओपन करते हैं तो वहाँ पे रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ आता है, उस पर टच करके सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आगे आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। जैसे ही मैं कोई वीडियो डालूँगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी कि इस चैनल पर वीडियो आई है। तो आइए शुरू करते हैं अभी चैप्टर हम, feeding habits of animals. Feeding means खाना, हैबिट्स मीन्स आदतें, ऑफ एनिमल्स यानी जानवरों के खाने की जो आदतें हैं उसके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि अर्थ के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स पर जो एनिमल्स हैं वो रहते हैं कहाँ कहाँ। जैसे कुछ एनिमल्स लैंड पे रहते हैं, कुछ डिज़र्ट एरिया में रहते हैं, कुछ वाटर में रहते हैं, कुछ स्नो एरिया में रहते हैं। तो उन सब के बारे में पढ़ा था और उन सब एरिया में कैसे कैसे एनिमल्स रहते हैं इसके बारे में हमने पढ़ा था। अब इस चैप्टर में हम एनिमल्स के फूड हैबिट्स, फीडिंग हैबिट्स के बारे में पढ़ेंगे। You already know that different types of animals eat different kinds of food. जैसे कि आप लोग पहले से भी जानते ही होंगे कि अलग-अलग तरह के एनिमल्स अलग-अलग टाइप्स के फूड खाते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा बिल्ली को घर में इतना तो हर कोई देखता होगा कि घर में जैसे बिल्ली सबके यहाँ कभी ना कभी देखी ही होगी। तो बिल्ली को क्या पसंद है? चूहा खाना पसंद है, बिल्ली चूहा खाती है। और गाय को भी देखा होगा सबने, तो गाय को देखा है आपने क्या कभी वो खाता चूहा खाते हुए? नहीं, वो क्या खाती है? वो घास खाती है। इसी तरह से बंदर को देखा होगा, वो उसको केला बहुत पसंद है। और रैबिट है तो रैबिट को कैरेट बहुत पसंद है, गाजर बहुत पसंद है। तो इस तरह से सभी एनिमल्स की जो खाने की आदतें होती हैं वो अलग-अलग होती हैं, अलग-अलग टाइप्स के फूड वे खाते हैं। यहाँ फिगर में देखिए दिखाया गया है कुछ एनिमल्स का पिक्चर जिसमें दिखाया गया कि वो क्या-क्या खाते हैं। Look at the picture given above carefully, write the names of these animals according to category given in the table. ये जो पिक्चर दिखाया गया है इसको ध्यान से देखना है और इसके अकॉर्डिंग वो किस कैटेगरी के एनिमल्स हैं, क्या खाते हैं, उसके अंदर उसका नाम लिखना है। जैसे कि animals eating plants and leaves, वो एनिमल्स को यहाँ लिखना है जो प्लांट्स खाते हैं और पत्ते खाते हैं। और इसमें क्या लिखना है, animals hunting other animals and eating them, यानी कि यहाँ पे वैसे एनिमल्स को लिखना है जो दूसरे एनिमल्स का शिकार करते हैं और उसको खाते हैं। Animals eating both plants and animals, और इसमें वैसे एनिमल्स लिखने हैं जो कि प्लांट्स भी खाते हैं और एनिमल्स भी खाते हैं। Animals eating remains of dead animals. और यहाँ पर क्या, कौन से एनिमल्स लिखने हैं? जो एनिमल्स कि दूसरे एनिमल्स के द्वारा खा करके जो बच जाता है वो बचा हुआ या मारा हुआ एनिमल्स खाते हैं। तो देखिए यहाँ पे पिक्चर में दिखाया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। देखिए ये एलिफेंट का क्या खा रहा है, प्लांट्स खा रहा है। ये देखिए ये एनिमल खा रहा है, ये भी एनिमल है। ये देखिए ये प्लांट खा रहा है। और ये काव है, ये प्लांट खा रही है। ये देखिए लायन है, टाइगर है, ये शिकार करके हंट कर रहा है ये एनिमल को। ये देखिए रिमेन्स ऑफ एनिमल खा रहा है, बचा हुआ जो कुछ नहीं छोड़ दिया। ये भी देखिए जो बचा हुआ है उसको छोड़ दिया। ये क्रो है, क्रो जो है सो प्लांट्स भी खाता है और एनिमल्स भी खाता है। ये रैबिट है, ये सिर्फ प्लांट्स खाता है। ये क्रोकोडाइल है, ये देखिए एनिमल्स खा रहा है। ठीक है, इस तरह से आपको इसको अलग अलग कैटेगरी में लिखना है कि कौन से एनिमल्स क्या क्या खाते हैं। Animals need food for their growth and energy. जैसे कि हमने पढ़ा था पिछली क्लास में ही, क्लास टू में, कि हमें फूड की ज़रूरत क्यों होती है, to live, to grow and energy के लिए। उसी तरह से एनिमल्स को भी फूड की ज़रूरत होती है, किस लिए? उनकी ग्रोथ के लिए और एनर्जी के लिए। ग्रोथ मतलब कि बढ़ने के लिए और उनको एनर्जी के लिए फूड की ज़रूरत होती है। They can not prepare food themselves. क्या वो खाना बना सकते हैं? हमें ज़रूरत होती है तो हम खाना बनाते हैं, चाहे मम्मी हमारी खाना बनाती है, खाना बना के देती है, हम खाते हैं हेल्दी हेल्दी खाना, तो हमें एनर्जी मिलती है। लेकिन क्या एनिमल्स खाना बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। They can not prepare food themselves, वो अपने आप खाना नहीं बना सकते हैं। दे डिपेंड ऑन प्लांट्स और other animals for their food, और वो प्लांट्स पर डिपेंड करते हैं, यानी जो भी प्लांट्स होता है उसी पर डिपेंड करते हैं, उसको उसी तरह कच्चा खा जाते हैं या फिर किसी एनिमल का शिकार करके खाते हैं। मतलब कि उनका जो फूड होता है या तो प्लांट होता है या तो एनिमल होता है। वो अपने फूड के लिए प्लांट्स पर और एनिमल्स पर डिपेंड करते हैं। Let us put the animals into groups according to their feeding habits. तो आइए कुछ एनिमल्स का फिर से यहाँ पे पिक्चर दिया हुआ है और उनको उनके फूड हैबिट्स के अकॉर्डिंग ग्रुप करना है। हर्बीवोरस एनिमल्स, तो हर्बीवोरस एनिमल्स कौन से होते हैं? Cow, goat, giraffe, monkey and elephant. ये सब एनिमल्स जो होते हैं ये ईट स्मॉल प्लांट्स, ये छोटे छोटे प्लांट्स खाते हैं जैसे घास वगैरह है, और other parts of a tree, और ट्री का भी कुछ पार्ट जैसे कि अगर पत्ते वगैरह हैं कोई कोई ट्री के तो वो भी खाते हैं। जैसे कि बकरी, गोट है, बकरी जो है ये देखिए ये घास खा रही है, छोटे छोटे प्लांट्स हैं जिसको छोटा प्लांट, स्मॉल प्लांट्स कहा जाता है। और ये ट्री का भी पार्ट्स खाती है, जैसे कि अगर आप इसको तोड़ के दे दें कोई पेड़ का पत्ता, जैसे कि आम का पत्ता है या और भी कोई का, तो वो सब भी खाती है, जो कि ये पार्ट्स ऑफ ए ट्री यानी कि ट्री का एक पार्ट होता है।
और ऐसे एनिमल्स जो ये सिर्फ स्मॉल प्लांट्स खाते हैं और ट्रीज़ के पार्ट्स खाते हैं, यानी कि कह लीजिए कि वेजिटेरियन टाइप्स के, तो इन्हें हम क्या कहते हैं? हर्बीवोरस एनिमल्स कहते हैं। इन्हें हम हर्बीवोरस एनिमल्स कहते हैं। देखिए ये एनिमल्स, ये सब जो है, ये सब सिर्फ छोटे प्लांट्स और पार्ट ट्री के पार्ट्स को ही खाते हैं। इन्हें हम हर्बीवोरस एनिमल कहते हैं। कौन कौन से हर्बीवोरस एनिमल्स आते हैं? Cow, goat, giraffe, monkey, elephant. और नेक्स्ट कार्निवोरस एनिमल्स। तो कार्निवोरस एनिमल्स किन्हें कहा जाता है? Animals like lion, hyena, snake and frog hunt other animals and eat them. ये जो एनिमल्स होते हैं जैसे कि लायन है, हाइना है, स्नैक है और फ्रॉग है, ये सब दूसरे एनिमल्स का शिकार करते हैं। और some animals like fox and vulture, और कुछ एनिमल्स जैसे कि फॉक्स है और वल्चर यानी कि गिद्ध है, ये सब एनिमल्स क्या करते हैं? Eat the remains of dead animals. ये सब मरे हुए जो एनिमल्स होते हैं ना, जो एनिमल्स या तो किसी कारण से अपने मर जाते हैं या फिर लायन वगैरह जो है उसका शिकार जब हंट करता है तो खा के जो बच जाता है, वो बचा हुआ डेड एनिमल जो होता है वो बचा हुआ रहता है, तो उसे कौन खाता है? फॉक्स और वल्चर जैसे एनिमल्स उसे खाते हैं जो बचा हुआ रिमेन्स रहता है, क्योंकि ये शिकार नहीं करते हैं, ये डायरेक्ट हंट नहीं करते हैं, ये दूसरे द्वारा हंट करके खा के छोड़ा हुआ जो रहता है या फिर कोई एनिमल्स ऐसे किसी कारण से मर गया तो उसे ये उस बचे हुए रिमेन्स को ये खाते हैं। Such animals which only eat other animals, वैसे एनिमल्स जो केवल दूसरे एनिमल्स को खाते हैं वह कार्निवोरस एनिमल कहलाते हैं। देखिए ये जो दूसरे एनिमल्स को खाते हैं उसे क्या कहते हैं? कार्निवोरस। और जो प्लांट्स को खाते हैं उन्हें हम हर्बीवोरस कहते हैं। अब नेक्स्ट है ओमनीवोरस। ओमनीवोरस कौन से एनिमल्स होते हैं? Animals like bear, crow, rat, jackal eat both animals and plants. Such animals are called omnivorous. तो कुछ एनिमल्स जो तो सिर्फ प्लांट्स प्रोडक्ट खाते हैं वो हो गए हर्बीवोरस, और जो एनिमल्स हंट करते हैं उन्हें हम कहते हैं कार्निवोरस। और जो कि दोनों चीज़ खाते हैं, प्लांट वाला भी चीज़ खाते हैं जैसे कि प्लांट प्रोडक्ट भी खाते हैं और एनिमल भी खाते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं? ओमनीवोरस कहते हैं, यानी कि वो दोनों चीज़ खाते हैं। जैसे कि बियर, क्रो, रैट और जैकल है, ये सब क्या है? ये सब दोनों चीज़ खाते हैं। क्रो को देखिए, चूहा भी खाता है, आप उसको रोटी दीजिएगा तो रोटी भी खाता है वो। तो रोटी क्या होता है? प्लांट प्रोडक्ट होता है, प्लांट से बना हुआ होता है। तो उस तरह से क्रो जो है हो गया, वो क्या है? ओमनीवोरस एनिमल है। तो ओमनीवोरस एनिमल्स कौन सा होता है? जो दोनों चीज़ खाता है, प्लांट प्रोडक्ट भी खाता है और एनिमल्स भी खाता है।
नेक्स्ट है feeding habits of different animals. तो अब अलग अलग एनिमल्स की जो खाने की आदतें हैं उसके बारे में हम देखते हैं। Different animals eat different type of food. अलग अलग तरह के एनिमल्स अलग अलग तरह का भोजन खाते हैं। The kind of food they eat depends upon the shape of their mouth, jaw and teeth. तो जो वो भोजन खाते हैं, जो खाना खाते हैं, वो डिपेंड करता है, किस पर डिपेंड करता है कि उनके माउथ का, जॉ का और टीथ का साइज क्या है, शेप क्या है, कैसा शेप है उनके माउथ का, जॉ का यानी कि जबड़े का और दांत का शेप किस टाइप्स का है। Some animals swallow their food. कुछ एनिमल्स क्या करते हैं, स्वेलो यानी कि निगल जाते हैं। कुछ एनिमल्स अपना जो फूड होता है उसको निगल के खा जाते हैं। Frog, lizard, snake do not use teeth. जो ये होता है ना, फ्रॉग होता है, मेढक, लिजर्ड, छिपकली और स्नैक, ये सब अपने दांतों का यूज़ काटने और चबाने के लिए फूड को नहीं करते हैं। Frogs and lizard catch their prey with the help of a sticky tongue. जो फ्रॉग होता है, मेढक होता है और जो लिजर्ड यानी कि छिपकली होता है, वो अपने फूड को कैसे, जो अपना शिकार होता है उसको कैसे पकड़ते हैं। देखिए जो ये पिक्चर में दिखाया गया है, ये देखिए लंबा सा अपना टंग निकाला और जिसका टंग होता है ना बड़ा ही स्टिकी होता है, यानी चिपकने वाला। टंग निकाल के उसमें चिपका लेता है ये अपने शिकार को और सीधे अंदर करके निगल जाता है। The snake can open its mouth very wide to swallow its prey. देखिए यहाँ पिक्चर में दिखाया गया ये ये जो स्नैक है ये अपने शिकार को निगलने के लिए अपना मुंह बहुत बड़ा खोल लेता है। Snakes can eat animals which are bigger than them in size. जो सांप होते हैं ना, वो जो है वो काफ़ी बड़े साइज़ के एनिमल्स को भी खा जाते हैं। जितना कि मतलब उनका मुंह खुलता है उतना बड़ा साइज़ वो एनिमल्स खा जाते हैं। और देखिए इसमें क्या मैं इसको याद रखना है, जो फ्रॉग होता है और जो लिजर्ड होता है छिपकली, इसका टंग कैसा होता है, स्टिकी टंग होता है, चिपचिपा वाला, यानी कि अपने जो शिकार है उसके आगे जब टंग बढ़ाता है तो उसमें स्टिक चुंबक की तरह चिपक के उसको अंदर ले आता है। Some animals chew the cud. कुछ एनिमल्स जो है वो क्या करते हैं, चबाते हैं अपने भोजन को। Some animals like cow, buffalo and camel first nibble their food and put in put it inside their bodies. कुछ एनिमल्स जैसे कि काव है, बफलो है, कैमल है, ये क्या करते हैं, पहले निबल यानी कि निगल लेते हैं अपने फूड को जल्दी जल्दी। उसके बाद जब वो आराम से फुर्सत में बैठे रहते हैं और वो निगल के अपने बॉडी में स्टोर कर लेते हैं, और जब वो बाद में जब आराम से अपनी फुर्सत में रिलैक्स में बैठे रहते हैं तब फिर वापस उसको निकाल कर चबा चबा करके उसको अपने मुंह से अंदर करते हैं।
When they relax, जब वो रिलैक्स में होते हैं, आराम से बैठे होते हैं, they bring back part of the food, वो उस खाने का जो पार्ट जो उन्होंने जल्दी जल्दी निबल कर लिया, निगल लिया, उसको वापस जो है सो लाते हैं इनसाइड इनटू their mouth, अपने मुंह में वापस लाते हैं और उसको then they chew it properly, और उसके बाद वो इसको दोबारा से चबाते हैं। It is called chewing the cud, और इसे क्या कहते हैं? च्यूइंग the curd. आपने देखा होगा काव वगैरह को कभी आराम से बैठी हुई है और कुछ भी नहीं खा रही, लेकिन फिर भी मुंह चबाते रहती है, चबाते रहती है, या फिर कैमल है या बफलो है, तो ये सब जो क्या है जब आराम से जब बैठे रहेंगे तो अपना चबा चबा के बैठे रहते हैं, तो उसमें ये क्या चबा रहे होते हैं जब कुछ खा नहीं रहे होते हैं तो, क्योंकि जब इन्हें खाना मिलता है उसमें जल्दी जल्दी खाने को निगल के अपने बॉडी में स्टोर कर लेते हैं, और जब बाद में जब ये फुर्सत में बैठे रहते हैं उस समय उसको वापस निकालते हैं और थोड़ा थोड़ा करके मुंह में लाते हैं और चबा चबा के अंदर करते जाते हैं, और इसे क्या कहते हैं? Chewing the cud. These animals have very strong and broad back teeth which help them in chewing. और इन एनिमल्स का जो टीथ होता है, पीछे का टीथ, ब्रॉड बैक टीथ, जो पीछे का जबड़े वाला यानी मसूड़े में जो हम लोग का पीछे जो दांत होता है, हमारे देखा होगा जो मोटे मोटे होते हैं, तो उस तरह के जो इनके पीछे के जो दांत होते हैं वो बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, जो इनको चबाने में हेल्प करते हैं। Some animals tear their food, और कुछ एनिमल्स क्या करते हैं, अपने फूड को फाड़ करके खाते हैं। Animals like lion, look in this picture, animals like lion, dog, fox and cat first tear the flesh with their sharp pointed front teeth, they then chew it with their grinding teeth. पहले ये क्या करते हैं, आपने डॉग का दांत देखा होगा, चाहे टीवी वगैरह में तो देखा ही होगा, अगर घर के आसपास नहीं देखा तो उसका आगे का दांत कैसे एकदम बिल्कुल नुकीला नुकीला होता है, लंबा लंबा, उसी तरह लायन का भी दांत होता है। इसी क्या होता है, शार्प पॉइंटेड टीथ होता है, ये आगे में फ्रंट का शार्प पॉइंटेड टीथ होता है। इससे वो क्या करते हैं, जो शिकार होता है वो उसको पहले फाड़ते हैं और उसके बाद अपने जो दांत होते हैं, बाकी के जो दांत होते हैं उससे उसको चबा चबा करके खाते हैं। तो इनका जो आगे का जो दांत होता है वो किसी भी शिकार को फाड़ने के लिए होता है। Some animals gnaw their food, कुछ एनिमल्स जो है वो अपने फूड को किस तरह खाते हैं, देखिए इसमें पिक्चर में दिखाया गया है। Rabbits, squirrel and rat have sharp front chisel like teeth. यानी कुछ एनिमल जैसे कि रैबिट है, स्क्वायरल है या चूहा है, इनके इनका जो शार्प फ्रंट जो टीथ होता है वो कैसा होता है, चीजल के जैसा कि नहीं नोकीला जैसा देखिए यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया ये किस तरह से है, देखिए इस, इस टाइप का होता है। With this teeth they can bite even hard and rough food grains And other things. और इस दांत के सहायता से वो क्या करते हैं, कोई भी रफ फूड है या ग्रेन है, यानी कि अनाज, चावल, गेहूँ वगैरह जो होते हैं, या कुछ भी हार्ड चीज़ें है, उसको भी वो काट लेते हैं इस नुकीले दांतों से। Such animals are called gnawing animals. इन्हें क्या कहते हैं? Gnawing animals. ये अपने फूड को कैसे खाते हैं? ग्नॉ, ग्नॉ मीन्स कुतर कुतर के खाते हैं। जैसे आपने सुना होगा चूहा कुतर दिया, उसी तरह से रैबिट है, ये रैट है या फिर गिलहरी है, ये सब अपने फूड को कुतर कुतर के खाते हैं, छोटे छोटे पीस में कुतर कुतर के खाते हैं, क्योंकि उनके दांत बड़े पतले पतले होते हैं, जिससे ये हार्ड से हार्ड चीज़ को भी धीरे धीरे करके कुतर देते हैं। Some animals suck their food. कुछ एनिमल्स जो होते हैं वो अपना फूड कैसे प्राप्त करते हैं? चूस करके। शक मीन्स चूसना। Insect like butterfly, mosquito, leech have a long hollow tube like structure. देखिए कुछ एनिमल्स जो होते हैं जैसे कि बटरफ्लाई है, मॉस्किटो है, ये लीच है, इन सब का जो होता है एक लंबा सा होलो ट्यूब होता है, स्ट्रक्चर होता है, ये जैसे कि पाइप के टाइप में इसका जो होता है मुंह होता है। This helps them to suck their food. और ये इनका हेल्प क्या, ये इनको फूड को चूसने में हेल्प करता है। जैसे मच्छर देखते हो कैसे खून को चूस जाता है उसके मुंह में, जैसे कि सिरिंज होता है ना इंजेक्शन वाला, उसको कैसा होलो रहता है, उसमें पतला सा ही बिल्कुल छेदा होता है, जिसके कारण से ब्लड जो है सो ये खींचा जाता है बॉडी से। जब हमको ब्लड टेस्ट के लिए ब्लड देते हैं तो उससे ब्लड कैसे खींचा जाता है इंजेक्शन से, उसी टाइप का होलो इनके इनके भी रहता है, होलो ट्यूब रहता है, जिसके कारण से ये क्या करते हैं, चूस के अपना भोजन प्राप्त करते हैं। Leech is a worm like insect which feeds by attaching itself to some other animals and sucking its blood. ये जो लीच है ना, ये देखिए ये लीच इसे कहते हैं, ये क्या है, ये एक इंसेक्ट है और जो कि किसी दूसरे एनिमल्स के बॉडी में जाके चिपक करके अटैच होकर के उसका जो ब्लड है वो चूस लेता है। केयर ऑफ एनिमल्स, तो एनिमल्स का हमें केयर कैसे करना चाहिए? Animals living in wild can take care of themselves. जो एनिमल्स जो कि वाइल्ड हैं, जंगल में रहने वाले हैं, वो तो अपनी देखभाल अपने आप कर लेते हैं। Domestic animals which live with us need our help and care. और जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं जो हमारे साथ रहते हैं, उन्हें हमारी हेल्प की, केयर की हेल्प की ज़रूरत होती है। जंगल वाले एनिमल हैं उन्हें ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन जो हमारे साथ रहते हैं उन्हें ज़रूरत होती है, क्योंकि उन्हें हम बांध के रखते हैं, वे अपने आप कहीं जा कर के अपना भोजन प्राप्त नहीं कर पाते। जैसे गाय है, उसको हम दूध के लिए बांध के रखते हैं तो वो अपना भोजन कहाँ से जा के लेगी, तो उसको हमें देना पड़ेगा, उसका देखभाल करना पड़ेगा, तभी तो वो हमें अच्छा दूध देगी।
Animals which give us milk need to be feed with grains, green fodder and lots of clean water. जो एनिमल्स हमें दूध देते हैं उन्हें हमें क्या खिलाना पड़ता है? ग्रेन्स खिलाना पड़ता है। ग्रेन्स खिलाने की ज़रूरत होती है, अनाज खिलाने की ज़रूरत होती है और ग्रीन फोडर यानी कि हरी घासें भी खिलाना पड़ता है और बहुत सारा क्लीन वाटर भी उसको पीने के लिए देना पड़ता है ताकि वो हमें अच्छा दूध दे। Poultry birds like hen and duck, poultry birds यानी कि जो पाला जाता है जो हेन को और डक को, should be fed with grains and water. उन्हें भी हमें दाने यानी कि अनाज जो होते हैं, गेहूँ, चावल या और, और भी जो भी ग्रेन्स हैं वो खिलाना होता है और वाटर भी देना होता है। The shelter of all these animals should be clean, dry and airy. और ये जितने भी एनिमल्स हैं ये सारे, इन सब का जो शेल्टर है, आवास है, जहाँ पे ये रहते हैं, वो क्लीन होना चाहिए, ड्राई यानी सूखा होना चाहिए और हवादार होना चाहिए। नहीं कि यहाँ पे गीला गीला कीचड़ जैसा ज़मीन हो, ऐसे में इसको नहीं रहना चाहिए। Pet animals need to be protected from hot and cold weather. जो पेट एनिमल्स होते हैं यानी कि जो पालतू एनिमल्स होते हैं उन्हें हम हमें ठंडी और गर्मी जैसे मौसम से सुरक्षित रखना चाहिए। Sick animals should be separated from healthy ones and got treated. They should be taken to a veterinary doctor immediately. जो बीमार एनिमल्स हो जाते हैं, अगर कोई एनिमल्स जिसका तबीयत ख़राब है, बीमार है, तो उसके बाकी के जो हेल्दी एनिमल है उसके साथ नहीं रखना चाहिए क्योंकि वो भी बीमार हो जाएंगे, इसलिए उसे अलग रखना चाहिए और फिर उसकी ट्रीटमेंट करवानी चाहिए। हमें उसे वेटरिनरी डॉक्टर के पास तुरंत लेके जाना चाहिए। वेटरनरी डॉक्टर क्या होते हैं? जो एनिमल्स का ट्रीटमेंट करते हैं वो वेटरिनरी डॉक्टर कहलाते हैं। उन्हीं के पास हमें इसको लेके जाना चाहिए ट्रीटमेंट के लिए। We can keep the domestic animals happy and disease free by giving them care and love. हम हमें डोमेस्टिक एनिमल्स को अच्छे से प्यार से रखना चाहिए, केयर से रखना चाहिए और उन्हें कोई भी बीमारी से बचाने के लिए उनसे बीमारियों से दूर रखना चाहिए, उनका अच्छा ट्रीटमेंट करवा करके और उन्हें बड़े ही प्यार से और केयर से रखना चाहिए क्योंकि उन्हें हमने रखते हैं, पालतू बना के रखते हैं, इसलिए उन्हें हैप्पी रखना चाहिए, डिसीज़ फ्री, बीमारी से फ्री रखना चाहिए और उनका केयर करना चाहिए और उन्हें प्यार भी करना चाहिए। तो ये आज हमने ये लेसन नंबर ये आपका सिक्स जो है वो कंप्लीट हो गया है।